नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरी यूटूब चैनल आओगु में जाने पर दोस्तों आज हम दर्शन करने आए हैं सारंग तला मुहला में स्थेत मातालच्मी जी के मंदिर में मातालच्मी का जैसा आप सामने देख रहे हैं यह मंदिर काफी खुबसूरत बना हुआ है पूरे मंदिर में सफेद मारवल लगा हुआ है और यह मंदिर कमल के पुस्प के समान बना हुआ है जैसा आप उपर छट पर देख रहे हैं बाहर से यह मंदिर और खुबसूरत लगत आते हैं दोस्तों यह मंदिर पांडेपुर चराहे से करीब दो किलिमेटर की दूरी पर पंचकोसी मार्क पर सारंतला महले में पढ़ता है मंदिर के बीचों बीच मालचमी जी की मूर्ति इस्ताफित है जो की अत्यनत सुन्दर मूर्ति है और सफेद मार्वल्क से बनी होई मूर्ति है करोना के वज़े से मन्दीर में अभी कम है सुख्रवार के दिन यहां पर विशेष पूजा होती है और इस समय सुख्रवार के दिन यहां पर काफी भी होती है जैसे आप देख रहे हैं मंदिर के चारों तरफ काफी हरियाली है और पोदे लगाए गए हैं इसके वज़े से मंदिर काफी मनुर्म लगता है दोस्तो इस मंदिर का निर्मा वर्स 1999 में हुआ था और इसका सिलन्यास किया गया था वर्स 1989 में 1989 में श्री आनंद कुमार अगरवाल जी द्वारा इस मंदिर का निर्माय करवाया गया है और सिलन्यास के बाद करीब दस साल में यह मंदिर बन कर पूरा हुआ इस मंदिर में आसपास के और काफी दूर दराश से भी लोग दर्शन करने के लिए बराबर आते हैं और सुक्रवार के दिन यहां पर काफी भी होती है मा की आर्थी सुक्रवार को विसेश आर्थी बहुत पूजा के कारों यहां पर काफी भी होती है दोस्तों सारंगतलाब मुहला का नाम यहां पर इस्तित एक पुखरा के नाम पर पड़ा है यह काफी बड़ा पुखरा है और सारंगतलाब पुखरा के नाम से प्रसिद्ध है इसी पुखरा के नाम पर इस अस्थान का नाम सारंगतलाब रखा गया दोस्तों यहां के मूख के पुजारी हैं श्री मनुच कुमार पांडे जी जिन से हमने बात की और उन्होंने इस मंदिर के बारे में हमें और भी कुछ बताया पताये पंडी जी कब बना है यह मंदिर का निर्मान करता स्री आदम किमार अग्रवाल जी हम मेरा नम मने किमार पांडे है हम वियार जिल्ला जंगु कर आने वाला हूं करता का मंदिर का विश्श्था यह कि मंदिर का निर्मान उन्हेश वनित्ष निवासी में स्लेशनास किए और और यहां भेड मनें दर्शार्थे के लिए मनें शुक्रवार को लोग विशेश आते हैं दर्शन करने के लिए, बहुत दूर दूर के लोग आते हैं दर्शन करने के लिए, जिसे तेभार में हैं, जिसे धिवाली है, धन्तेरस है, दुर्गापुजा है, शिवरात्री है, यह दोस्तो वीडियो में अन तक जरूर बने रहेगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको चैनल पर जरूर मिलती है दोस्तों यदि आप अंडेपूर से आ रहे हैं तो करीब दो किलिमेटर आगे आकर बाएं साइड में मंदीर पड़ता है और मंदीर के आसपास काफी दुकाने भी लगती हैं हाला कि इस से में कम दुकाने आपको दीख रही होंगी बाहर से मंदीर का गेट काफी सुन्दर दिखता है और जैसा कि मैंने बताया मंदीर कमल के पुस्प के समान बना हुआ है तो आप देख सकते हैं कितना सुन्दर मंदीर लग रहा है ये दोस्तों यदि आप यहां अभी तक नहीं आए तो जर्शन करने यहां पर जरूर आए आप इसकी सुन्दरता पर जरूर मोहित होंगे कर दोस्तों यहां पर जरूर मोहित है दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सेर जरूर करें और यदि आप चैनल पर पहली बारा आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें क्योंकि इस तरह की वीडियो हमारे चैनल पर बराबर मिलती रखती है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत अमस्कार